Ajmer Sharif में हुई सांप की बारिश। अस्सलामु वालेकुम Pyare dosto. दोस्तों, अजमेर मुअल्ला में हुई सांप की बारिश। और दोस्तों, जब हो गई ajmer Sharif में सांप की बारिश तो फिर क्या हुआ? और जब सांप की बारिश हुई तो उन सांपों ने क्या किया? दोस्तों, एक सनसनीखेज वीडियो आपके सामने रखने जा रहे हैं उस धरती से जिस धरती के राजा महाराजा garib nawaz सरकार हैं। Pyare dosto, khaja garib nawaz की दरगाह अजमेर मुअल्ला और उस अजमेर मुअल्ला में जब हुई सांप की बारिश तो फिर क्या हुआ दोस्तों? कैसे दिखी khaja garib nawaz ki karamat, आपके सामने रखने जा रहे हैं। जब हुई अजमेर में सांप की बारिश और कौन सा दौर था, और जब सांप की बारिश हुई तो फिर क्या हुआ दोस्तों कि गूंज उठा हर तरफ अल्लाहू अकबर। इससे पहले कि वीडियो का आगाज करें, आपसे गुजारिश करेंगे, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ लगे घंटे पर भी क्लिक करें ताकि आने वाला हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Pyare dosto, Hindustan की धरती में जब संजर के सुल्तान संजरी सरकार khaja garib nawaz तशरीफ लाए तो दोस्तों सबसे पहले वह जिस जगह पर पहुंचे वह जगह हिंदुस्तान का वह खित्ता अजमेर मोहल्ला था। और अजमेर मोहल्ला में दोस्तों जिनकी हुकूमत चल रही थी, जिनकी हुक्मरानी चल रही थी, वह थे prithwi Raj chouhan. जब khaja garib nawaz Hindustan में आने के बाद जब उन्होंने दीन की दावत लोगों को देना शुरू की तो इस बात की भनक बादशाह को लगी। बादशाह ने khaja garib nawaz को अजमेर से निकालने का फैसला कर लिया। पहले तो जहां khaja garib nawaz बैठे थे उस जगह पर khaja garib nawaz के बैठने की जगह पर बादशाह के ऊंट बैठते थे। उसका वाक्या आप लोगों ने सुना होगा कि कैसे khaja garib nawaz कहकर चले गए। जब बादशाह के सैनिकों ने उन्हें यानी khaja garib nawaz को जबरन वहां से उठने पर मजबूर किया तो khaja garib nawaz ने कह दिया कि ठीक है, चलते हैं हम यहां से, बैठे हैं राजा के ऊंट और बैठे ही रहे। बहरहाल दोस्तों, khaja garib nawaz तो वहां से निकल गए, लेकिन जब ऊंट बैठे तो फिर वो ऊंट बैठे ही रहे। जमीन ने इस कदर जकड़ लिया ऊंटों को कि जैसे जमीन ने अपने आप में चिपका लिया हो। जब khaja garib nawaz रहमतुल्लाह अलैह अजमेर मुअल्ला में पहुंचे, उनका मुकाबला शादी देव से भी हुआ। लेकिन जब शादी देव खुद khaja garib nawaz के शरण में आ गया और कलमा पढ़कर मुसलमान बन गया तो prithwi Raj chouhan के अंदर और खलबली तारी हो गई। Prithwi Raj chouhan यह सोचने लगा कि इस बाबा को तो हमने जिन्नात से भी भिड़ा दिया, लेकिन जिन्नात भी इनको हरा नहीं पाए, मेरे सैनिक भी नहीं हरा पाए, पागल हाथी भी इनका कुछ नहीं बिगाड़ पाया। मुझे तो यह लगता है कि यह बहुत बड़ा जादूगर है और जादू को जादू से ही हराया जा सकता है। बहरहाल उसने वक्त के सबसे बड़े जादूगर, जिसको दुनिया जमाना Jaipal jogi के नाम से जानती थी, राजा Jaipal jogi को बुलाता है दरबार में। दरबार में बुलाने के बाद सारा माजरा khaja garib nawaz की पूरी हकीकत उनके सामने रख देता है कि कैसे उन्होंने अजमेर में रहना मुश्किल कर दिया है, कैसे लोगों को हक और हक्कानियत की दावत दे रहा है, कैसे इस्लाम की दावत सुल्तानुल हिंद दे रहे हैं। हमने बहुत कोशिश की लेकिन वह भागते नहीं हैं, तो तुम किसी भी तरीके से khaja garib nawaz को अजमेर से भगा दो। अब दोस्तों, वो उस वक्त का सबसे बड़ा जादूगर था, बड़ा घमंड में था।
उसने कहा कि बादशाह टेंशन लेने का नहीं, मैं हूं ना, मैं पल भर में उनको भगा दूंगा। और अगर वो अजमेर से नहीं भागा, अजमेर को खाली करके नहीं गया, तो फिर वो जान से भी हाथ धो सकते हैं। बहरहाल Jaipal jogi ख्वाजा garib nawaz से भिड़ने के लिए चला जाता है। साथ में दोस्तों लगभग ढाई हजार अपने और छोटे-छोटे जादूगरों को भी लेकर जाता है। Jaipal jogi के आने की खबर ख्वाजा garib nawaz को मिल जाती है। मुरीदों में थोड़ा सा डर भी था कि Jaipal jogi वक्त का सबसे बड़ा जादूगर था। सुल्तानुल हिंद ख्वाजा महाराजा को बताया जाता है कि हुजूर, आज आपसे मुकाबला करने के लिए जयपाल आ रहा है। वह जयपाल जिसके जादू का कोई काट नहीं कर सकता है, वह जयपाल जो आज तक किसी से हारा नहीं, जिससे भिड़ा है वह बर्बाद हो गया, नेस्तो नाबूद हो गया। ख्वाजा garib nawaz के सामने जयपाल की बातें रखी जाती हैं। ख्वाजा garib nawaz कहते हैं, मेरे मुरीदों तुम घबराओ मत, मैं एक दायरा खींच देता हूं, एक लाइन खींच देता हूं। इस दायरे के अंदर जब तक मेरा मुकाबला जयपाल से होता रहे, तुम में से कोई भी इस दायरे से बाहर नहीं जाना। बहरहाल ख्वाजा garib nawaz ने एक लाइन खींच दी, एक लकीर खींच दी, सारे मुरीद उसके अंदर आ गए। अब जयपाल आता है, ख्वाजा garib nawaz को धमकाता है। उसके बाद दोस्तों, लेकिन ख्वाजा garib nawaz उनसे डरते नहीं हैं। दोस्तों, सोचने का मकाम है कि जो अल्लाह से डरने वाला हो वह भला किसी जादूगर से क्या डर सकता है। ख्वाजा garib nawaz के ऊपर जयपाल की किसी भी बात का असर नहीं होता है। जयपाल गुस्से में आ जाता है, अपने चेले चपेटियों से कहता है कि इन पर फिजा में जादू करो और उनके ऊपर सांप की बारिश कर दो। दोस्तों, उसके लोगों ने ऐसा जादू किया कि आसमान से सांप बरसने लगे। जी हां दोस्तों, आसमान से अजमेर मुअल्ला की धरती में सांप बरसने लगे। खास तौर पर जिस जगह ख्वाजा garib nawaz और उनके चाहने वाले थे वहां सांप बरसने लगो। लेकिन ख्वाजा का करिश्मा देखें दोस्तों, khawaja ki karamat देखें, किसी भी सांप में इतनी हिम्मत नहीं हुई कि जिस दायरे को ख्वाजा garib nawaz ने जमीन में खींचा था उस दायरे के अंदर गिरता, बल्कि सारे सांप उस दायरे के बाहर गिरे। दोस्तों, जब जादूगर ने यह देखा कि सांप की बारिश भी ख्वाजा का कुछ नहीं बिगाड़ पाई, फिर उसने ऐसा जादू किया कि आसमान से आग बरसने लगी। फिर भी ख्वाजा garib nawaz के उस दायरे के अंदर आग भी नहीं पहुंच सकी। फिर दोस्तों, जब सारा तिगड़म कर बैठा Jaipal jogi और ख्वाजा garib nawaz और उनके चाहने वालों का कुछ भी बाल तक बांका नहीं हुआ, तो उसने लास्ट में यह सोचा कि अब मैं आसमान में उड़कर इनसे बदला लेता हूं, इन पर जादू करता हूं। उसके बाद वह हिरण की खाल फेंकता है और उस पर सवार होकर आसमान में उड़ जाता है। दोस्तों, इतना देखना था कि ख्वाजा garib nawaz अपने खड़ावन को हुक्म देते हैं कि जाओ, कुफ्र आसमान में है और तू यहां पर है, जाओ और उसको पकड़कर मेरी बारगाह में लेकर आओ। बस फिर क्या था दोस्तों, ख्वाजा garib nawaz का खड़ावन उड़ता है, तारीख गवाह है कि वो खड़ा वन Jaipal jogi के सर पर इस कदर बरसता है कि डर के मारे Jaipal jogi तड़पता हुआ khaja garib nawaz के कदमों में गिर जाता है। और जब कदमों में गिरता है दोस्तों, तो फिर khaja garib nawaz इसी Jaipal jogi को कलमा पढ़ा देते हैं। वही Jaipal jogi आज तक दुनिया जमाना में अब्दुल्ला बयाबानी के नाम से जाना जाता है। आज भी कोई रास्ता गुम हो जाते हैं और अब्दुल्ला बयाबानी के नाम से अगर दुआ करते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला उनको उनका रास्ता दिखा देता है।